Good morning student, this is your English session. Previous English session में हमने सीखा था लेटर पी, आज हम सीखेंगे लेटर क्यू। सबसे पहले जानते हैं क्यू का फोनिक साउंड। क्यू सेज क्व, क्यू सेज क्व, क्यू क्व क्वेल, क्यू क्व क्विल, क्यू क क्वीन, क्यू क्व क्विल्ट। क्विल्ट मीन्स रज़ाई, कंबल जिसे आप कहते हैं, रज़ाई उसे हम कहते हैं इंग्लिश में क्विल्ट। तो देखते हैं कैसे बनाना है। पहले ट्रेस कीजिए, like circle and slanting line like this. और स्मॉल क्यू के लिए standing line, curve and small slanting line like this. एक बार फिर से देखते हैं, इस तरीके से ट्रेस कीजिए और अब एक स्लांटिंग लाइन। इसी तरीके से आपको क्यू लेटर की फॉर्मेशन करनी है। एक बार फिर से देख लीजिए, circle, small slanting line makes Q, capital Q, Q क्व क्विल, क्यू क्व क्विल्ट, क्यू क्व क्वीन। इस तरीके से आपको एक सर्कल बनाना है और एक small slanting line like this. ये है कैपिटल क्यू। क्यू का फोनिक साउंड है क्व, क्यू क्व क्विल्ट। अब देखते हैं how to make small Q. Small standing line, curve, slanting line, again standing line, curve, slanting line, small standing line, curve, small slanting line makes small q. Small standing line, curve, slanting line makes small q. इसी तरीके से आपको सभी क्यू की फॉर्मेशन करनी है। अब देखते हैं next, paste the stickers of things starting with letter Q. आपको क्यू लेटर से स्टार्ट होने वाले चीज़ों के स्टिकर यहाँ पर पेस्ट करने हैं। क्यू क क्विल, क्यू क क्वीन। और आप जानते हैं स्टिकर आपकी बुक के बैक पेजेस में अवेलेबल है, तो आप बैक पेजेस में से इस तरीके से स्टिकर रिमूव कीजिए।
Like this. Q क्व क्विल एंड क्यू क्व क्वीन। देखिए यहाँ पर आपको क्वीन का भी एक स्टिकर दिख रहा है, आपको इसे रिमूव करना है और करेक्ट प्लेस पर स्टिक करना है, लाइक this. अब देखिए ये कंप्लीट है। अब देखते हैं और कौन-कौन सी चीज़ें हैं जिनका बिगिनिंग लेटर क्यू है। क्यू क्व क्वीन, क्यू क्व क्विल्ट, क्यू क्व क्वेल, क्यू क्व क्विल, क्यू क्व क्वीवर। क्वीवर जिसमें तीर रखे जाते हैं उसे कहते हैं क्वेवर। अब देखते हैं practice time. Write the first letter of the following in capital in blue boxes and in small in pink boxes. इस तरीके की एक्सरसाइज आप पहले भी कर चुके हैं। आपको ब्लू बॉक्स में कैपिटल क्यू की फॉर्मेशन करनी है, जबकि पिंक बॉक्स में आपको स्मॉल क्यू की फॉर्मेशन करनी है। बस देखिए क्यू क्व क्वेल, तो क्वेल के लिए कैपिटल क्यू की फॉर्मेशन करेंगे क्योंकि ये पिंक बॉक्स में है, और क्वीवर के लिए स्मॉल क्यू की। इसी तरीके से आपको ये पेज कंप्लीट करना है। I hope इसे आप कंप्लीट कर लेंगे बहुत ही इजी तरीके से। अब turn the page. Next page है प्रैक्टिस टाइम। अब तक आपने जो जो लेटर सीखे हैं उनकी प्रैक्टिस करनी है आपको। इसमें हमारा क्वेश्चन है match the picture whose name start with the same letter. देखिए आपको राइट और लेफ्ट साइड में कुछ पिक्चर्स दिखाई दे रही हैं, आपको उनको सेम लेटर की जो पिक्चर है, मतलब जिन पिक्चर्स का बिगिनिंग लेटर सेम है, आपको उन्हें मैच करना है। बताइए ये क्या है? What is this? This is ostrich. This is ostrich. और देखिए ओ से स्टार्ट होने वाला कोई और भी पिक्चर है यहाँ पर। ओ, ऑस्ट्रिच का बिगिनिंग लेटर है ओ। अब आपको राइट हैंड साइड में सर्च करना है कि और कौन सी ऐसी पिक्चर है जिसका बिगिनिंग लेटर ओ है। ओ, ओ, आउल। तो ऑस्ट्रिच को आउल से इस तरीके से मैच कर दीजिए। नेक्स्ट है क्यू क्व क्विल। क्विल मीन्स इस तरीके का पंख। और देखते हैं यहाँ पर और कुछ है क्यू से जिसका बिगिनिंग लेटर क्यू है। यस, क्यू का क्वीन। तो आपको इस तरीके से क्विल को क्वीन से मैच करना है। नेक्स्ट पिक्चर देखते हैं। नेक्स्ट पिक्चर है पी प पैरट, पी प पैरट। अब देखते हैं और कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिनका बिगिनिंग लेटर पी है। पी प पपाया। तो पैरेट को पपाया से मैच कर दीजिए, है ना कितनी इंटरेस्टिंग एक्टिविटी। नेक्स्ट है एम मंकी, एम मंकी और राइट हैंड साइड में है मैट, एम मैट। दोनों का ही बिगिनिंग लेटर एम है तो इन्हें इस तरीके से हम मैच कर देंगे। नेक्स्ट है एन नाइटेंगल, एन नाइटेंगल। तो नाइटेंगल को एन नेस्ट से मैच करेंगे क्योंकि दोनों का ही बिगिनिंग लेटर एन है। इसी तरीके से आपको पेज नंबर 100 कंप्लीट करना है। नेक्स्ट है identify and the write the first of letter each picture in capital. आपको यहाँ पर जो पिक्चर दी गई है उसे आइडेंटिफाई करना है, पहचानना है और उसका फर्स्ट लेटर यहाँ पर लिखना है। जैसे कि what is this, this is P, this is P. और पी फोनिक साउंड यानी पी का फोनिक साउंड है प और वो हमें मिल रहा है पी से, तो पी प पी, तो इसका फर्स्ट लेटर है पी। इस तरीके से आपको लिखना है। नेक्स्ट देखते हैं what is this, this is necklace, this is necklace. Necklace का बिगिनिंग लेटर है एन, तो इस तरीके से हमें फर्स्ट लेटर लिखना है N. And what is this, this is onion, this is onion. Onion के लिए फर्स्ट लेटर है ओ, ओ ओ अनियन। तो इसी तरीके से आपको पेज नंबर 100, 100, 101 और पेज नंबर 99 ये प्रैक्टिस टाइम तीनों ही पेज आपको कंप्लीट करने हैं और साथ ही साथ आपको अपनी इंग्लिश की नोटबुक में Q letter capital and both, बो, capital and small both manner में उसकी प्रैक्टिस करनी है। ये था आपका होमवर्क। हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में। Bye bye.